नमस्कार, मैं हूं प्रियंका, आप देख रहे हैं vdtv bharat. 11 दिसंबर 1922 को पाकिस्तान के पेशावर में जन्मे मोहम्मद यूसुफ खान ने कभी सोचा भी नहीं होगा कि हिंदी सिनेमा में उन्हें दिलीप कुमार और ट्रेजेडी किंग के नाम से जाना जाएगा। आज दिलीप कुमार के चाहने वाले केवल भारत में नहीं बल्कि पूरी दुनिया में मौजूद हैं। सदाबहार एक्टर दिलीप कुमार ने बुधवार 7 जुलाई को हमेशा के लिए दुनिया को अलविदा कह दिया। उनके निधन से हर कोई सदमे में है। लोग यकीन नहीं कर पा रहे हैं कि मुगले आजम, देवदास और नया दौर जैसी फिल्में देने वाले ट्रेजेडी किंग अब हमारे बीच में नहीं रहे। जबरदस्त अदाकारी के अलावा दिलीप कुमार अपने रोमांटिक अंदाज और लव स्टोरीज को लेकर भी काफी सुर्खियों में रहे। यूं तो उनका नाम काफी एक्ट्रेसेस के साथ जुड़ा, लेकिन उनका एंड वक्त तक साथ सायरा बानो ने निभाया। इन दोनों ने जिंदगी के हर अच्छे बुरे पल साथ मिलकर जिए। हालांकि सायरा बानो के अलावा दिलीप कुमार और मधुबाला की लव स्टोरी के किस्से भी काफी मशहूर हुए, जिसका अंत भी बहुत दुखद हुआ। दिलीप कुमार ने 1966 में सायरा बानो से शादी कर ली और उनका ये फैसला बिल्कुल सही रहा। 1972 में सायरा पहली बार प्रेग्नेंट हुई। 8 महीने की प्रेगनेंसी में सायरा का ब्लड प्रेशर बहुत हाई हो गया। सर्जरी करना संभव नहीं था और दम घुटने से बच्चे की मौत हो गई। दिलीप कुमार की माने तो इस घटना के बाद सायरा कभी प्रेग्नेंट नहीं हो सकी। उन्होंने सालों पहले एक इंटरव्यू के दौरान एक बात कही। दिलीप कुमार का कहना था कि उन्हें बच्चे नहीं होने का कोई भी मलाल नहीं है। हालांकि वो ये भी मानते हैं कि अगर अपने बच्चे होते तो बहुत अच्छा होता। उन्होंने अपने और सायरा बानो के अधूरेपन पर बात करते हुए बताया कि किस तरह दोनों अपने बड़े से परिवार में खुशियां खोज लेते हैं। दिलीप कुमार और मधुबाला की मुलाकात 1951 में फिल्म तराना की शूटिंग के दौरान हुई थी। उन्होंने अपने रिश्ते को दुनिया से छिपाकर कभी भी नहीं रखा। उन्हें अक्सर मीडिया के सामने हाथों में हाथ डाले भी देखा जाता था। फैंस भी इन दोनों की जोड़ी काफी पसंद करते थे। कहा जाता है कि मधुबाला के पिता अलाउल्लाह खान की वजह से दोनों अलग हो गए। कहते हैं कि दिलीप कुमार और मधुबाला की सगाई हो गई थी। ऐसे में एक बार किसी बात को लेकर दिलीप कुमार और मधुबाला के पिता के बीच बहस हो गई। इसके बाद मधुबाला और दिलीप कुमार न तो एक दूसरे को छोड़ने के लिए तैयार थे और न ही पिता के साथ हुई बहस को भुला देने को तैयार थे। दिलीप कुमार ने इस विवाद के बाद मधुबाला से कहा था कि उन्हें अपने पिता को छोड़कर उनके पास आना होगा, जबकि एक्ट्रेस ने उन्हें कहा था कि उन्हें उनके पिता से माफी मांगनी होगी। दिलीप साहब और मधुबाला का ये रिश्ता 9 साल बाद एक दुखद अंत के साथ खत्म हुआ। दिलीप कुमार ने आत्मकथा Dilip Kumar the substance and the shadow में इस रिश्ते पर खुलकर बात की। इस किताब में दिलीप साहब ने उस बहस का भी जिक्र किया है। उन्होंने कहा कि मधुबाला के पिता एक प्रोडक्शन कंपनी चलाते थे और वह इस बात से बेहद खुश थे कि उनके परिवार में एक दो स्टार काम कर रहे हैं और वो चाहते थे कि वो दोनों स्टार सिर्फ उनके प्रोडक्शन हाउस में काम करें, लेकिन दिलीप कुमार का पिक्चरों को चयन करने का निराला अंदाज था। बस इसी बात को लेकर बहस हुई और इन दोनों का रिश्ते का अंत हुआ।
शाहरुख और दिलीप कुमार खास बॉन्ड शेयर करते थे। सायरा बानो किंग खान को अपने बेटे जैसा मानती हैं। बीमार दिलीप कुमार से मिलने शाहरुख खान कई बार उनके घर और अस्पताल भी मिलने गए थे।